तो दोस्तों कैसा रहा फिर आज का दिन? मुझे नहीं लगता कि आज का दिन बहुत से ट्रेडर के लिए यहाँ पर खास रहा होगा। आज के दिन हाँ आपको एक चीज़ खास देखने के लिए मिली होगी कि इंडेक्स पर तो हमें थोड़ा बहुत मूवमेंट भी देखने के लिए मिल रहा था, लेकिन अगर आप यहाँ पर कॉल के प्रीमियम्स और पुट के प्रीमियम्स की बात करेंगे तो उनमें बहुत तेज़ी के साथ डीके किया जा रहा था, उन प्रीमियम्स को ख़त्म किया जा रहा था। चाहे आप किसी भी इंडेक्स की बात करें, Nifty, bank Nifty, finance Nifty, किसी भी प्रीमियम में कोई भी बूस्टअप नहीं था। पूरे दिन मार्केट ने साइडवेज मूवमेंट दिया। साइडवेज मूवमेंट की वजह से यहाँ पर आज कॉल बायर या पुट बायर ने एक भारी लॉस का सामना ज़रूर किया होगा। अब सबसे बड़ी बात यह आती है कि दो दिन से मार्केट ही किसी तरीके से बिहेव कर रहा है। हम इस मार्केट में किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं या हमें ट्रेड करना भी चाहिए या नहीं करना चाहिए और आगे मार्केट किस तरीके का बिहेव कर सकता है, ये सारे डिस्कशन हम इस वीडियो के अंदर करने वाले हैं। देखिए, सबसे पहली बात, जब मैंने मॉर्निंग के में ट्रेड किया था तो मुझे मॉर्निंग में ही एक भारी लॉस का सामना करना पड़ा था इस मार्केट में, लेकिन उसके बाद मार्केट पूरे दिन साइडवेज रहा। लेकिन आज फाइनेंस Nifty की एक्सपायरी थी तो फाइनेंस Nifty में जो भी मेरा लॉस हुआ था इस मार्केट में, तो फाइनेंस Nifty की वजह से मैंने उस लॉस को यहाँ पर रिकवर किया। अब यहाँ पर मैंने तीन से चार ट्रेड भी लिए थे, ओवर ट्रेड भी हुआ। तो एक यहाँ पर जो मैंने ट्रेड लिया था वह करीब करीब तीन बजे के आसपास लिया था। ये जो तीन बजे का आप कैंडल देख रहे हैं, तो मैंने यहाँ पर देखा कि पुट के प्रीमियम्स गेन हो सकते हैं क्योंकि मार्केट साइडवेज है तो मार्केट कॉल साइड तो जा नहीं सकता, ठीक है। तो और एक चीज़ देखने के लिए मिल रही थी कि पुट के प्रीमियम्स एक जगह सस्टेन हो रहे थे, तो मुझे लगता था कि पुट के प्रीमियम्स में कहीं ना कहीं एक थोड़ी बहुत तो तेज़ी हमें देखने के लिए मिल सकती है। तो तीन बजे का ये जो कैंडल था मैंने इसे अड़तालीस रुपये के आसपास ख़रीदा था और मैंने इसे अट्ठावन के आसपास यहाँ पर कट कर दिया था, ठीक है। क्योंकि जैसे ही इसने यहाँ पर सिक्सटी का हाई लगाया तो ये सस्टेन नहीं हो पाया, तो वापस से जब ये गिरावट की ओर आया तो मैंने इस प्रीमियम्स को यहाँ पर कट किया। तो जो मेरा लॉस था वह करीब करीब मैंने यहाँ पर लॉस रिकवर किया। हाँ, हालांकि मुझे प्रॉफिट तो नहीं हुआ है, लेकिन सबसे बड़ी बात रही कि मैंने यहाँ पर अपने लॉस को रिकवर किया। अब देखिए, अगर आप इंडिया विक्स की बात करेंगे तो इंडिया विक्स भी यहाँ पर 3.56% के आसपास यहाँ पर ब्रेक हो चुका है और ट्रेड कर रहा है ग्यारह पॉइंट यहाँ पर सिक्स फाइव के आसपास। तो आप लोग जानते ही हैं, अगर आप यहाँ पर इंडिया विक्स की बात करेंगे तो जब भी इंडिया विक्स इस तरीके से लो पर ट्रेड करता है तो आप लोग जानते ही हैं कि प्रीमियम्स में किस तरीके का हमें मूवमेंट देखने के लिए मिलता है। तो प्रीमियम सस्ते भी होते हैं और दूसरी बात क्या है कि प्रीमियम सस्ते होने के साथ साथ उस, उनके अंदर कोई बड़ी तेज़ी हमें देखने के लिए नहीं मिलती है। और अगर इंडिया विक्स बहुत तेज़ी के साथ यहाँ पर गेन नहीं होगा तो कहीं ना कहीं साइडवेज मूवमेंट और प्रीमियम्स को बहुत तेज़ी के साथ गलाया जाएगा, ख़त्म किया जाएगा और यह मूवमेंट ऐसे ही कंटिन्यू चलता रहेगा। अब देखिए, कल bank nifty की एक्सपायरी है तो bank nifty में बहुत से लोग ट्रेड करना चाहेंगे, जीरो टू हीरो ट्रेड को भी ढूंढना चाहेंगे, लेकिन bank nifty एक बहुत अच्छे लेवल पर ट्रेड कर रहा है। देखिए, एक चीज़ इस मार्केट में जो आप लोग देख रहे होंगे वह क्या है कि मार्केट अभी स्ट्रांग है, ठीक है। सेलर इस मार्केट को गिराना चाहते हैं लेकिन अभी वह गिरा नहीं पा रहे हैं। और सबसे बड़ा लेवल जो है bank nifty का वह कौन सा है, यहाँ पर सैंतालीस हज़ार पाँच सौ।
यह एक साइकोलॉजिकल नंबर है, ठीक है। मैं हमेशा कहता हूं कि साइकोलॉजिकल नंबर के आसपास मार्केट हमेशा आकर ट्रेड करता है और रेस्पेक्ट करता है। तो जब भी हम अगर साइकोलॉजिकल नंबर को देखेंगे, जैसे यहाँ पर अगर हम सैंतालीस हज़ार पाँच सौ को देखेंगे तो सैंतालीस हज़ार पाँच सौ पर मार्केट में आपको ये चीज़ देखने के लिए मिलेगी कि कल भी मार्केट ने इसी लेवल का रेस्पेक्ट किया था और आज भी मार्केट इसी लेवल का रेस्पेक्ट करके गया है। और एक लेवल इसके साथ साथ और आता है यहाँ पर सैंतालीस हज़ार पाँच सौ पचास, ये भी हमारे लिए एक स्ट्रॉन्ग लेवल है। अगर सैंतालीस हज़ार पाँच सौ पचास के ऊपर मार्केट है तो कहीं ना कहीं हमें बाइंग ऑप्शंस देखने के लिए मिल सकते हैं। और सैंतालीस हज़ार पाँच सौ के बाद आप लोग जानते ही हैं कि फिर ये सेम डे का हाई के आसपास यहाँ पर मूवमेंट बना सकता है। लेकिन अभी क्या है, अभी एफ I D I का डेटा आया नहीं है। एफ I D I का डेटा आने के बाद हमें एक जो व्यू है मार्केट को लेकर वह क्लियर हो जाएगा कि यहाँ पर एफ I D I किस तरीके का पोजीशंस बनाकर बैठे हैं कल के दिन। और अगर वह इन्वेस्टमेंट कोई बड़े लेवल पर नहीं करेंगे तो मैं कहीं ना कहीं ये श्योर हूँ कि कल के दिन भी मार्केट के अंदर हमें कोई बड़ा मूवमेंट देखने के लिए बिल्कुल भी नहीं मिलेगा, ठीक है। अगर वहाँ पर एफ I D I बड़ा मूवमेंट करते हैं, बड़ी यहाँ पर इन्वेस्टमेंट करते हैं या बड़ी बिकवाली करते हैं, तो ही हमें मार्केट के अंदर कोई बड़ा मूवमेंट देखने के लिए मिलेगा, उससे पहले देखने के लिए नहीं मिलेगा। अगर आप कल का एफ I D I का डेटा देखेंगे, अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो एफ I D I ने कोई बड़ा इन्वेस्टमेंट नहीं किया था, ठीक है, बहुत छोटा इन्वेस्टमेंट था एफ I D I का, तो मार्केट के अंदर इसी वजह से कोई बड़ा मूवमेंट की संभावना भी नहीं थी, ठीक है। तो अब जैसे ही एफ I D I का डेटा आएगा तो मैं आप लोगों के लिए एक वीडियोज़ और क्रिएट करके दूंगा, ठीक है, जहां पर आपको Nifty और bank nifty के कुछ लेवल्स मिलेंगे जहां पर आप अपनी बाइंग और सेलिंग को फाइंड कर सकते हैं, ठीक है। और एफ I D I का डेटा के साथ आप लोग एक व्यू भी क्लियर कर लेंगे कि ऑपरेटर्स यहाँ पर किस तरीके का व्यू बनाकर बैठे हैं। तो गाइज मिलते हैं आप लोगों के साथ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.